फ्लाइट में देवदूत बने पांच डॉक्टर, बच्ची को बचाया। हार्ट सर्जरी हुई थी, बेहोश होने पर सांस नहीं ले रही थी। डॉक्टर नवदीप कौर, डॉक्टर दमनदीप सिंह, डॉक्टर रिषभ जैन, डॉक्टर ओशिका और डॉक्टर अविचला, एम्स के ये पांच डॉक्टर प्लेन में जिंदगी और मौत के बीच जूझ रही दो साल की बच्ची के लिए देवदूत बन गए। बेंगलुरु से दिल्ली के लिए रवाना हुई पलाइयट में हार्ट सर्जरी करवाकर लौट रही एक बच्ची बेहोश हो गई। बच्ची का न तो ब्लड प्रेशर आ रहा था और न ही सांसें चल रही थी। फ्लाइट के क्रू मेंबर ने अलर्ट जारी किया। प्लेन में एम्स के पांच डॉक्टर सफर कर रहे थे। उन्होंने सीमित सुविधाओं के बावजूद बच्ची का जरूरी इलाज कर जान बचा दी। रेडियोलॉजिस्ट डॉक्टर दमनदीप सिंह ने बताया कि हम लोग रविवार शाम को बेंगलुरु से दिल्ली विस्तारा एयरलाइन फ्लाइट UK एक चार ए आ रहे थे। नौ बजे की फ्लाइट थी। आधे घंटे बाद ही क्रू मेंबर ने इमरजेंसी अलर्ट जारी किया और कहा कि फ्लाइट में कोई डॉक्टर है तो मदद करें। हमने जाकर बच्ची को देखा तो सबसे पहले सीन सेफ्टी का ध्यान रखा। बच्ची को फ्लाइट के पीछे लेकर गए। जांच की तो पता चला कि बच्ची जन्मजात हार्ट की बीमारी से पीड़ित है और उसकी हाल ही में सर्जरी हुई है। उसका शरीर नीला पड़ रहा, सांस नहीं चल रही थी, पल्स भी नहीं थी। चूंकि हम पांच थे, इसलिए प्रोटोकॉल के तहत डॉक्टर नवदीप ने टीम लीडर का चार्ज संभाला। एम्बुलेंस प्लेन में एम्स के ये पांच डॉक्टर नहीं होते तो बच्ची की जान जा सकती थी। डॉक्टरों ने उड़ते जहाज में किया इलाज। रास्ते में नागपुर में लैंडिंग के दौरान भी बच्ची का सीपीआर करते रहे ताकि चलती रहे सांस ही उतारी फ्लाइट। डॉक्टर नवदीप ने कहा कि सबसे पहले बच्ची को ऑक्सीजन देना शुरू किया। प्लेन का मास्क बच्ची को फिट नहीं हो रहा था तो मास्क को मेक शिफ्ट कर लगाया। चेस्ट कंप्रेशन के लिए सीपीआर शुरू की गई। प्लेन के इमरजेंसी किट में जरूरी इमरजेंसी दवा और कैन्युला था, उसे लगाया और दवा दी। पल्स आने लगी, सांस में सुधार हो रहा था। दो बार कार्डियक अरेस्ट आया, उसे शॉक दिया गया। डॉक्टर ने कहा कि दिल्ली पहुंचने में ज़्यादा समय लगता तो फ्लाइट नागपुर में उतारने का फैसला किया गया। वहां पर पहले से ही पीडियाट्रिशियन और एम्बुलेंस बुलाकर रखा गया था। चूंकि लैंडिंग में सीट पर आना जरूरी था और सीपीआर नहीं रोक सकते थे तो पिछली सीट का खाली कराई और सीट पर ही एक बर्तन में बच्ची को लिटाकर सीपीआर जारी रखा गया। जब लैंड किया तो एम्बुलेंस में ले जाकर बच्ची का ईसीजी और मॉनिटर पर सेचुरेशन देखा तो पता चला कि हम राइट डायरेक्शन में थे। उन्होंने कहा कि यह ऐसी स्थिति थी, एक अकेला डॉक्टर भी कुछ नहीं कर सकता था। बच्ची की किस्मत थी कि पांच डॉक्टर थे और इसमें एनेस्थीसिया एक्सपर्ट भी थे। अगर डॉक्टर नहीं होते तो बच्ची की जान बचना मुश्किल थी।